देखिए अब हम लोग समझेंगे मे का यूज़ पास्ट सेंस में कैसे होगा। मे खुद भी पास्ट में जा सकता है, बस डिपेंड ये करता है कि उसके साथ हम एक शब्द जोड़ दें जिसका नाम है हैव और थर्ड फॉर्म। परफेक्ट इन्फिनेटिव का मतलब होता है हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो हमें ये बताता है काम पास्ट में तो हुआ है लेकिन ये कंप्लीट है कि नहीं है, ये हम लोगों के लिए अनजान होता है, मतलब हम लोगों को पता नहीं होता कि काम हुआ कि नहीं हुआ है। और हिंदी में इसका निकलता है गा गी गे। मैंने आपको फ्यूचर वाले टेंस में बताया था कि किसी भी सेंटेंस का अर्थ अगर गा गी गे निकले तो फ्यूचर में ही होगा, ऐसा कंफर्म नहीं है। वो सेंटेंस हमारा पास्ट में भी हो सकता है, डिपेंड करता है उसमें टाइम अगर दिया है तो टाइम बताएगा ये फ्यूचर में गया है कि पास्ट में। अगर टाइम नहीं है तो वो ज़्यादातर हमारा पास्ट में ही जाता है जब परफेक्ट की बात होती है। तो देखिए कैसे, सब्जेक्ट कोई भी हो, हम लोग यूज़ करेंगे मे का और उसके साथ में यूज़ करेंगे हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब ये परफेक्ट इन्फिनेटिव क्या होता है वो मैं आपको वर्ब एडवांस में बता दूंगा। तो he may have submitted his application, शायद उसने अपना एप्लीकेशन सबमिट कर दिया होगा, कर दिया होगा, अभी की बात नहीं, पास्ट की बात, लेकिन वो कंफर्म नहीं है कि हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आपको एग्जाम क्या याद रखना है, अगर कोई भी ऐसी इवेंट, कोई भी ऐसी बात चली आ रही है हमारे पैसेज में या फिर हमारे क्लोज टेस्ट में जिसमें बात सारी सारी पास्ट में हो रही है, तो ऑप्शन में मे तो मिलेगा और हैव भी मिलेगा, लेकिन मे हैव जिसमें मिलेगा हमें वो वाला सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि मे हैव के वर्ब की थर्ड फॉर्म रखी होगी वहाँ पर, तो अकेला आप हैव लगा दो तो बात तो प्रेजेंट में हो जाएगी और हमें पॉसिबिलिटी के लिए वहाँ पर मे हैव का यूज़ करना होगा। समझ में आ रही बात? He may have given his some help, उस अपनी थोड़ी मदद, उसने अब उसकी थोड़ी मदद की होगी या उसने अपनी थोड़ी मदद उसको दी होगी, कुछ ऐसे बोल सकते हो। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि यहाँ पर बात चल रही है पास्ट की, लेकिन वो काम हुआ है, उसने हेल्प की है कि नहीं की ये मुझे पता नहीं, मैं अंदाज से बता रहा हूँ। इस सेंटेंस का मतलब ये रहा। अगर एक और बात करें, द थीफ Might have, अब यहाँ पे Might have का यूज़ क्यों हुआ है, ध्यान सुनना। मे का मतलब होता है पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, कह सकते हैं फिफ्टी परसेंट, लेकिन मैं माइट का यूज़ करता हूँ तो वही बात हो जाती है कि बिल्कुल ही जीरो परसेंट के तौर पर। तो the thief might have escaped from the police custody, शायद ही, शायद ही पुलिस चोर की कस्टडी से भाग गया होगा। कब? पास्ट में, अभी की नहीं। तो हम लोग चाहें तो मे या माइट का यूज़ जो है वो पास्ट टेंस में कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है उसके में हम लोग को हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी पड़ेगी, और वो पॉसिबिलिटी कितनी है, हंड्रेड परसेंट तो कैन का यूज़ करते हैं, फिफ्टी परसेंट के तौर पर हम ले सकते हैं मे का, और उससे और कम पॉसिबिलिटी अगर है तो हम लोग यूज़ करेंगे माइट का।
इसके बाद अगर आगे हम समझने की कोशिश करें कि Might का यूज़ और कहाँ पर होता है, तो खुद Might का यूज़ जो है वो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने में होता है। कैसे होता है? He said, उसने कहा, my father may come today, शायद मेरे पिता आज आ सकते हैं। तो देखिए ये बात उसने प्रेजेंट में बोली है, वो एज इट इज़ वर्ड है ही के। लेकिन अगर मैं इस बात को खुद बोलना चाहूँ तो कैसे बनेगा? He said that, उसने कहा कि। बाकी स्ट्रक्चर तो कैसे चेंज हो तो मैं आपको बताऊंगा नरेशन में। तो जब हमने मे का यूज़ देखा जैसे पर्पस शो कर रहे थे, तो प्रेजेंट का सेंस अपने साथ में प्रेजेंट की वर्ब लाता है, यानी कि मे, और पास्ट का सेंटेंस अपने साथ में लाता है Might. तो देखिए यहाँ पे सेड होने की वजह से मेरा मे का हो जाएगा Might और टुडे का हो जाएगा that day, वो तो मेरा नरेशन का रूल चल रहा है। तो ध्यान ही देना कि एक Might का यूज़ ऐसे भी होता है और इन चीज़ों से मिलकर के ही चीज़ें बनती हैं और चीज़ें क्लियर होती हैं। तो सोचिए कि Might का यूज़ केवल यहीं यहीं पर होता है, ऐसा ऐसा होता है, तो नहीं, उसके फंक्शन कितने हैं, वो कैसे कैसे काम करता है, उस पर हमें फोकस करना होगा। समझते चीज़ों को और भी आगे ध्यान से देखते रहिए। इसके अलावा Might के और अगर यूज़ की बात करें तो Might का यूज़ जो है वो डिससेटिस्फैक्शन या फिर रिप्रोच के सेंस में कर सकते हैं, मतलब असंतुष्ट होना। कैसे? You might pay a little more attention to your studies. Suppose कीजिए आपने अपना रिजल्ट दिखाया और उसमें नंबर आपके 65% हैं और सामने वाले व्यक्ति को पता है कि आप 80 प्लस परसेंटेज जो है वो डिजर्व करते हो, तो वो आपसे संतुष्ट नहीं है, लेकिन आपने पेपर तो पास्ट में दिए हैं, घटना सारी पास्ट में हुई है, रिजल्ट तो आप अभी दिखा रहे हो, तो जब आप उससे सेटिस्फाइड नहीं हो तब कह सकते हो कि अगर तुम चाहते अगर तुम चाहते तो तुम अपने स्टडी पे और ज़्यादा फोकस कर सकते थे, क्योंकि ये 65% तुम डिज़र्व नहीं करते हो। तो एक तरीके से प्रेजेंट सेंस में अपना डिससेटिस्फैक्शन शो करने के लिए हम लोग वहाँ पर Might का यूज़ कर सकते हैं। You might come a little earlier, तुम जल्दी आ सकते थे लेकिन तुम आई नहीं ना, और मैं तुमसे इस बात से असंतुष्ट हूँ, मतलब डिससेटिस्फाइड हूँ। यहाँ पे ये भी ध्यान देना है। इसके अलावा फिर हम लोग देखेंगे कैन और कुड के बारे में बहुत डिटेल में चीज़ समझेंगे और सारे एस्पेक्ट को क्लियर करने की कोशिश करें ताकि वो चीज़ें क्लियर हो सकें।